Hello everyone, you are watching serialsiyapaa channel को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। अनुपमा के अपकमिंग एपिसोड में दिखाया जाएगा कि अनुपमा गुलाटी को रेस्टोरेंट में इनवाइट करती है। वो गुलाटी को कहती है आप दोबारा से ज़रूर आइएगा, और तभी वो पारितोष को वार्न करती है कि अगर पारितोष तुमने काम के दौरान ऐसी हरकत करी तो ध्यान रखना। अनुपमा यहाँ गुलाटी से कहता है कि आप पारितोष से प्राइवेट में बात कर लीजिएगा। गुलाटी कहता है कि अनुपमा आप बहुत ज़्यादा उड़ रही हैं उस ट्रॉफी को जीतने के बाद। यशदीप यहाँ पर गुलाटी को अलर्ट करता है और गुलाटी यशदीप से कहता है ठंड रख, मैं सिर्फ अनुपमा से बात कर रहा हूँ। अनुपमा कहती है कि मुझे गिरने का डर नहीं है क्योंकि मैंने ऑलरेडी फेलियर्स पास में देख लिए हैं। गुलाटी यहाँ पर पारितोष को ध्यान करता है और Anuj यहाँ पर बेचैन होता है। वो यहाँ पर बात करता है कि आखिर कैसे अनुपमा स्पेशल डे पर Aadya के लिए वो अलग से रखेगा उसे। Anuj सोचता है कि आखिर कैसे वो अनुपमा का दिल तोड़ेगा और कहेगा कि अपनी ही बेटी के बर्थडे में वो ना आए। अनुपमा डिसाइड करती है कि Aadya के बर्थडे के लिए वो डेकोरेशन करेगी। Anuj सोचता है कि Aadya की डिमांड मैंने पूरी नहीं की तो वो तमाशा करेगी। अनुपमा Aadya को विश करती है कि वो जल्द से जल्द सही हो जाए। Anuj डिसाइड करता है कि Aadya की बर्थडे पर वो अनुपमा के साथ रहेगा और अनुपमा डिसाइड करती है कि वो सारे डेकोरेशन खुद करेगी Aadya के लिए। शो के अपकमिंग एपिसोड में दिखाया जाएगा कि Aadya का रूम जो अनुपमा डेकोरेट कर रही होती है उसमें Aadya की पुरानी पिक्चर देखकर Anuj और अनुपमा Aadya का फर्स्ट बर्थडे याद करते हैं। अनुपमा डिसाइड करती है कि वो Aadya का बर्थडे बहुत ज़्यादा स्पेशल बनाएगी और किंजल यहाँ पर पारितोष से कहती है कि तुम लेट क्यों आए हो, आखिर तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है। पारितोष तभी एक्सक्यूज़ बनाता है। किंजल यहाँ पर पारितोष पर डाउट करती है कि ज़रूर उसके दिमाग में कुछ चल रहा है और ज़रूर कुछ ख़राब और गलत ही होगा, तभी पारितोष इतनी नज़रें बचा रहा है। यानी कि पारितोष तो यहाँ पर अनुपमा को बर्बाद करने के लिए, उससे बदला लेने के लिए भरपूर कोशिश करने वाला है और वो अनुपमा के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल परेशानी खड़ी करने के लिए सोच रहा है। अब ऐसे में देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि क्या अनुपमा को पारितोष की तरफ से और अपनी छुटकी की तरफ से सब जगह से उसे प्रॉब्लम परेशानी फेस करने के लिए मिलेगी। क्या लगता है कमेंट कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।